पोको के फाइव डिवाइस के लिए यहाँ पे ई का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जिसके बाद आपको बहुत ज़्यादा कमेंट आए कि भाई ये अपडेट लेके आओ, इसमें क्या क्या नया ऐड किया गया है, परफॉर्मेंस कैसा है। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि यहाँ पे आपको क्या कुछ कैसे देखने को मिल जाता है। बस वीडियो को आपको पूरा लास्ट तक वॉच करना है ताकि आपको सारी डिटेल पता चल पाए और इंस्टॉलेशन वगैरह भी आपको जो समझ में आ जाए। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। यहाँ पे अगर स्मूथनेस की बात करें तो जैसा लास्ट टाइम हमें देखने को मिला था नॉर्मल यप के अंदर, ये एक्सटेंडेड वर्जन है उसका, तो यहाँ पे सेम उसी तरीके से आपको चीज़ें देखने को मिलती है जो कि रियल में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा है। But side by side comparison की बात करें स्मूथनेस रिलेटेड, तो यहाँ पे जो नॉर्मल यप था जो कि लास्ट टाइम मैंने रिव्यू किया था वो अगर ट्वेंटी है तो ये नाइनटीन है आप कह दो स्मूथनेस के मामले में, लेकिन हाँ फ़र्क नहीं पड़ता, काफ़ी सही तरीके से काम करता है। यहाँ पे आप देखो अबाउट का जो सेशन है वो हल्का चेंज हो चुका है, पहले थोड़ा डिफरेंट हुआ करता था। साथ साथ यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन आपको 15 में 5 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच कर्नल आपको देखने को मिल जाता है। ये है हमारा 15 एक्सटेंडेड जो कि हमारे इस डिवाइस के लिए अवेलेबल है। बिल नंबर वगैरह आप यहाँ पे देख ही सकते हो। साथ साथ बैक की ओर चलते हैं तो आपको मिलता है यहाँ पे स्पेशल फीचर्स जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलता है मिसलेनियस, जहाँ पे आप हाइड ऐप डेवलपर स्टेटस का बेनिफिट ले सकते हो। साथ साथ यहाँ पे हाइड ऐप लिस्ट आपको मिल जाता है और यहाँ पे स्पूफिंग के फीचर्स मिलते हैं। ये मैंने ऑफ इसलिए कर रखा है क्योंकि अगर आप इसका यूज करते हो ना तो आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही चीज़ें हैं जो पास देखने को मिलती है। अदरवाइज आपको जो तीनों अगर आपको पास करना है तो आपको मैनुअली मेथड फॉलो करना पड़ेगा, उसके बाद आप तीनों को फिक्स कर पाओगे। लेकिन बाय डिफॉल्ट ये आपका दोनों पास रहता है, ये बहुत अच्छी बात है, आपको अलग से फिक्स वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे जो दिया गया है और ये वर्किंग रहता है। बट मैंने तीनों को मैनुअली फिक्स किया है, पास किया है, तो इसलिए मैंने इसे ऑफ किया है, क्योंकि अगर मैं इसे जैसे ऑन कर दूंगा तो भाई हमारा इसे सिर्फ दो ही पास नजर आएगा। उसके बाद ये सारे प्रॉप्स वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं और बाकी जितने भी ऑप्शंस वगैरह है ये सारी चीज़ें आपके यहाँ पे वर्किंग रहती है, इसमें आपको कोई भी दिक्कत है जो नहीं आता, ये चीज़ आपकी सही है। बाकी हम बैक की ओर चलते हैं तो आपको देखने को मिलता है सिस्टम, जहाँ पे आपको जो नेविगेशन मोड, जहाँ पे सर्कल टू सर्च दिया गया है, यहाँ पे आपको नेविगेशन हिंट और बाकी enable I M E space देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे बैकग्राउंड जेस्चर्स हाइट वगैरह आपको देखने को मिलेगा। अनदर यहाँ पे आपको मिल जाता है पावर टर्न पे क्या कुछ रखना है वो चीज़ आप सेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे ऑप्शंस भी दिए गए हैं। अनदर यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट ऑन ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है, फिंगरप्रिंट ऑलवेज का ऑप्शन मिल जाता है, टैप टू यहाँ पे चेक के अंदर आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आप अपने नीड के हिसाब से ऑन ऑफ कर सकते हो। सेम यहाँ पे भी ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलता है जो कि डबल टैप टू चेक का है। यहाँ पे लेफ्ट टू चेक के अंदर भी ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, यानी सब जगह ये ऑप्शन है जो ऐड किया गया है। वन हंड्रेड के अंदर आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ यहाँ पे क्विक के अंदर आपको मिल जाता है उसका डिले वगैरह भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, यानी काफ़ी कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स यहाँ पे दिया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सही है और काफ़ी एक्यूरेट इसे बना देता है। बाकी इसका ये अपडेटर सेशन है, यूजर है और यहाँ पे आपको मिलता है प्रोफाइल, जहाँ पे आप इसका जो नेटवर्क ट्रैफिक से रिलेटेड कस्टमाइजेशन कर सकते हो, जो कि एक्स्ट्रा फीचर्स यहाँ पे अनलॉक करा गया है। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है डबल टैप टू स्लीप वगैरह का, कैमरा इंडक्टर वगैरह का है। यहाँ पे आपको बैटरी परसेंटेज वगैरह देखने को मिल जाता है, जो कि आप सेट कर सकते हो, और बाकी चार्जिंग वगैरह के ऑप्शन है। मिसलेनियस के अंदर आपको एडवांस रीस्टार्ट और बैकअप का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। बाकी क्विक सेटिंग की बात करें तो यहाँ पे ब्राइटनेस स्लाइडर आप यहाँ पे ऑन एंड ऑफ कर सकते हो, बॉटम पे रखना है वो सेट कर सकते हो, ऑटो रखना है या नहीं, हैप्टिक रखना है या नहीं, ये सारी चीज़ आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो, जो कि काफ़ी सही तरीके से काम करता है। आप देख सकते हो यहाँ पे बॉटम पे आ चुका है और यहाँ पे अगर मैं इसे ऑफ कर दूँ तो फिर से टॉप पे जो हमारा चला जाता है, तो यहाँ से आप उसे बॉटम पे जो रख सकते हो। बाकी यहाँ पे क्यू एस फोल्डर का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि यप लिखा हुआ है, आप इसे बदल सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि बिल्कुल ही सही तरीके से काम करता है। मीडिया प्लेयर वगैरह, ऑटोमेटिक वाईफाई ऑन वगैरह है, आपको ब्लूटूथ वगैरह है, यानी आप यहाँ पे चाहते हो कि सिंगल टैप ही हमारे ऑन हो जाए और ऑफ हो जाए, तो वो चीज़ आप यहाँ पे कंट्रोल है जो कर सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई देता है। बाकी हाँ, यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि हमारा किधर गया हुआ है सेटिंग के अंदर, ये माइक्रो गेमिंग का, जहाँ पे कुछ गेमिंग से रिलेटेड फीचर्स वगैरह दिए गए हैं, जो कि आप अपने हिसाब से इन्हें यूज में ला सकते हो। जो कि यहाँ पे इंक्रीज टच का ऑप्शन है, स्क्रीन शूट वगैरह का है, ब्लूटूथ बैटरी सेविंग वगैरह, एक्स्ट्रा डिम वगैरह, कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं, डू नॉट डिस्टर्ब वगैरह का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। बाकी यहाँ पे डिवाइस डायग्नोसिस और रीसेट का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ पे गूगल सर्विस, यहाँ पे वेलविंग है, सेफ्टी एंड बाकी अदर ऑप्शन वगैरह आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट वर्किंग देखने को मिलता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। और यहाँ पे ये अपने हिसाब से सेट कर लेना, जो कि पहले से नहीं रहता, मैंने सेट कर रखा है। यहाँ पे आपको मोर के अंदर देखने को मिलता है इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग का ऑप्शन, जो कि आप यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपका डिवाइस इनक्रिप्टेड देखने को मिल जाता है। साथ साथ डिस्प्ले के अंदर आपका ऑटो ब्राइटनेस सही है और इसकी ब्राइटनेस लेवल थोड़ी सी ज़्यादा है बाकी अदर रोम के कंपेरिजन में। लॉक स्क्रीन के अंदर आपको डायनेमिक क्लॉक्स वगैरह, वेदर अपडेट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, ऑलवेज सेट कर सकते हो या शेड्यूल भी, या फिर चार्जिंग के टाइम पे भी आप ऑन रख सकते हो। और ये सेटिंग तो मैंने आपको दिखाई ही दिया था, जो कि अबाउट में हमें देखने को मिला था। बाकी एम्बिएंट का ऑप्शन है, डबल टैप टू स्लीप वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है। अगर हम डार्क मोड की बात करें तो यहाँ पे डिम वॉलपेपर का ऑप्शन भी ऐड किया गया है और प्योर ब्लैक यानी स्टैंडर्ड है तो भाई रियल में एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करी गई है। बाकी ये थीमिंग सेटिंग है जो कि नॉर्मल रहता है मैक्सिमम ए के अंदर। यहाँ पे आपको ऑफ का स्टाइल देखने को मिल जाता है, रिफ्रेश रेट जो कि आप अडप्टिव या 90 120 कर सकते हो, इंक्रीज टच पॉलिंग रेट आपको मिल जाता है, डिसेबल वी आर आर देखने को आपको मिल जाएगा और यहाँ पे डिस्प्ले सेचुरेशन वगैरह भी आपको मिलता है। बाकी हम बैक की ओर आते हैं तो आपको ये मोड्स देखने को मिल जाता है। साउंड के प्रोफाइल की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको एन एफ सी साउंड्स वगैरह, क्लियर साउंड्स वगैरह और बाकी अदर ऑप्शन मिलते हैं और पावर ऐप का भी कंट्रोल आपको मिल जाता है। और साउंड मॉडिफिकेशन के लिए यहाँ पे दिया गया है हमारा जो कि है वाइपर फॉर एंड्रॉयड यानी वाइपर एफ एक्स, और ये आपका एक्टिवेट रहता है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा है और काफ़ी यूनिक है। और अगर आप इसका कस्टमाइजेशन चाहते हो ना तो आपको एक बेहतरीन सा आउटपुट मिलेगा ऑडियो के मामले में, जो कि मुझे रियल में पसंद आया है। वॉल्यूम के अंदर यहाँ पे एक यहाँ पे इस तरीके से साइन बना रहता है, जो कि क्या क्या समझ में नहीं आया। ये माइक यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी चीज़ आप यहाँ से कंट्रोल अपना है जो कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगी। बैटरी के अंदर आपको देखने को मिलता है बैटरी मैनेजर, चार्जिंग कंट्रोल जो कि यहाँ पे है, साथ साथ ये प्रोफाइल जिसकी हेल्प से आप परफॉर्मेंस वगैरह को बूस्ट कर सकते हो।
साथ साथ यहाँ पे आपको मिलता है टर्बो चार्जिंग वगैरह, जो कि काम करे या नहीं मैं आपको दिखा देता हूँ। और रियली में मुझे ये काफ़ी हद तक वर्किंग देखने को मिला है, जहाँ पे आप देख सकते हो कि 18 मिनट में जो 49 परसेंट चार्ज कर देता है, जो कि काफ़ी सही स्पीड हमें देखने को मिलता है। और एक चीज़ मैंने यहाँ पे नोटिस किया थोड़ा देर पहले कि रिबूट होने के बाद ये ऑटो ऑफ हो गया था, बट अभी फिलहाल ऐसा नहीं हो रहा है। तो ये मे भी आपके साथ स्टार्टिंग में हो, उसके बाद ये नॉर्मल काम करने लग जाएगा। बाकी हम बात करें नोटिफिकेशन पैनल वगैरह की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नोटिफिकेशन के ऑप्शन है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। बेसिक कॉल रिकॉर्डिंग के फीचर्स भी आपको यहाँ पे दिए गए हैं और कॉल के अंदर फ्लैश लाइट जो आता है वो भी यहाँ पे मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको मिल जाता है गेम बार, जो कि पुराना वाला वर्जन है, क्योंकि नए वाले में आपको बीच में बार देखने को मिल जाता है, लेकिन हाँ गेम बार है यहाँ पे दिया गया है, जो कि आप यूज कर सकते हो अपने गेमिंग के टाइम पे एपिस मीटर और बाकी अदर चीज़ों को चेकआउट करने के लिए। बाकी वॉलपेपर स्टाइल के अंदर आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आपके कई सारे चेंज करने के आइकन्स मिल जाते हैं, यहाँ पे फॉन्ट्स वगैरह जो कि मैंने बदल रखा है। साथ साथ यहाँ पे लॉक स्क्रीन का ऑप्शन जो कि मैंने स्टार्टिंग पे ही आपको जो शो कर दिया था, तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। रही बात वॉलपेपर चेंज की, तो यहाँ पे सिस्टम डिफॉल्ट एक ही वॉलपेपर मिलता है, बाकी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। और जो वॉलपेपर मैं यूज कर रहा हूँ अपने लॉक स्क्रीन वगैरह के लिए या फिर होम स्क्रीन के लिए ना, वो मैं आपको यहाँ पे दे दूंगा हमारे है जो telegram चैनल के ऊपर। और यहाँ पे अनलॉकिंग एनिमेशन थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का रहता है, जैसा कि आप यहाँ पे नोटिस कर रहे होगे। मैं यहाँ पे टाइप करूँ तो किस तरीके से एनिमेट करता है, देख रहे हो ना। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको जो डिफरेंट देखने को मिल जाता है बाय डिफॉल्ट, और ये मुझे अच्छा भी लगा है, थोड़ा सा यूनिक सा फील देता है। बाकी यहाँ पे आपको कनेक्शन डिवाइस में ज़्यादा कुछ नहीं मिलता। और हाँ, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इंटरनेट कनेक्शन चेक का ऑप्शन, जहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि मी वाई चाइना, ग्रेफाइन ओएस वगैरह, स्टैंडर्ड गूगल वगैरह। तो यहाँ से भी ये चीज़ आप बदल सकते हो। यहाँ पे एक और इन्हेंसमेंट एयरप्लेन मोड देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी डिफरेंट चीज़ें यहाँ पे ऐड करी गई इसके अंदर, जो कि रियल में काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा है, क्योंकि बाकी अदर रोम में ये चीज़ें नोटिस नहीं होती, जो कि यहाँ पे छोटी छोटी चीज़ों को इंप्रूव किया गया और थोड़ा बेटर बनाने की कोशिश करी गई है। बाकी यहाँ पे जो लॉन्चर मिलता है, इसमें आपको थोड़ा बहुत कस्टमाइजेशन मिल जाते हैं, जैसे कि ब्लर वगैरह का, थीम वगैरह का, आइकन साइज वगैरह का, सर्च वगैरह का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है, रोटेशन और लॉक के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यानी रियली में थोड़ा क्या काफ़ी कुछ डिफरेंट आपको फील होता है इसके साथ। और हाँ, ये बाय डिफॉल्ट रूटेड रहता है के एस यू के साथ, तो आप यहाँ पे के एस यू नेक्स्ट का एप्लीकेशन डाल के रूट एक्सेस कर सकते हो। और अगर आपको सारी चीज़ें फिक्स करनी है ना, तो यहाँ पे सारे मॉड्यूल आपको डालने पड़ेंगे। और मॉड्यूल कैसे डालना है, कैसे यूज करना है, मैंने रिसेंटली जो एक नया वीडियो दिया था नंबर थर्ड का सेफ्टी नेट पास वाला, उसे आप चेकआउट कर लेना। उसके बाद आप तीनों को फिक्स कर सकते हो। बट अगर आपको नहीं करना है तो मत करो, क्योंकि यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपके दोनों फिक्स रहते हैं। बट आपको एक्स्ट्रा भी चाहिए तो आप मेथड फॉलो कर सकते हो, क्योंकि आपको रूट वगैरह करनी तो पड़ेगी नहीं। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे के एस यू नेक्स्ट आपका इंस्टॉल्ड रहता है। अब रही बात कि यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है इस रोम की तरफ से, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। और हाँ, फ्लैश लाइट के अंदर आपको मिल जाता है परसेंटेज वाला ऑप्शन, जहाँ से आप इसके ब्राइटनेस वगैरह को भी है जो डिम और हाई कर सकते हो। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं कहूँगा कि छोटी सी कमी है, वो है इसका कैमरा। डिफ़ॉल्ट कैमरा हमारा नॉर्मल सा दिया गया है, अगर इसका डिफ़ॉल्ट सिस्टम पोको वाला रहता है तो ज़्यादा बेटर रहता है, जिसे हम लाइका कैमरा भी कहते हैं। आते हैं रिजल्ट पे। सबसे पहले बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 36 के बाद मॉर्निंग में जब मैं चेक करता हूँ तो आता है 33, जहाँ पे आप देखोगे कि सेवन आवर्स थर्टी फाइव मिनट में थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि मैं कहूँगा कि नॉर्मल है, कोई बुरा नहीं है। उसके बाद चार्जिंग एटीन मिनट में फोर्टी नाइन परसेंट जो कि अच्छा है। यह है नॉर्मल सी पी टोटल टेस्ट जो कि उतना कुछ खास नहीं है, बट जैसे मैं इसका प्रोफाइल यूज करता हूँ, जहाँ पे आप देखोगे कि तीन लाख चौरानवे हज़ार मैक्स गया है और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख चौंसठ हज़ार है, नाइन्टी थ्री का परसेंटेज है, जो कि ओवरऑल अच्छा है, बट टॉप नॉच नहीं है। यहाँ पे मैं कहूँगा कि बैलेंस रिजल्ट आया है, स्टेबल परफॉर्मेंस दिया है, तो ये चीज़ सही है। अगर आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो गीकबेंच है काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है, तो ओवरऑल ये भी आपको सही देखने को मिलता है। अनटू स्कोर उतना ज़्यादा टॉप नहीं गया जितना कि बाकी अदर रोम में दिखाई देता है, तो ये आपको ट्वेल्व नाइन के आसपास देखने को मिलता है, जबकि बाकी other ROM thirteen seven nine something दिखाई देता है। और यहाँ पे हीटिंग कंट्रोल करें तो वो ओवरऑल ठीक है, जो कि फाइव टॉप गया और बॉटम यहाँ पे जो फोर्टी थ्री गया है, जो कि ये चीज़ मैं कहूँ कि सही है। तो यहाँ पे जो रिजल्ट आता है ना इस रोम का परफॉर्मेंस का, वो थोड़ा बैलेंस साइड में थोड़ा ज़्यादा रहता है, बूस्टेड साइड नहीं रहता, जिसकी वजह से आपको बैटरी में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा अगर आप यूज करते हो तो। बट उतना कुछ खास बिग इंप्रूवमेंट नजर नहीं आने वाला, क्योंकि हल्का सा यहाँ पे आपका अंडर कंट्रोल है। बाकी गेमिंग में आपको स्ट्रीम और स्ट्रीम प्लस ही अनलॉक देखने को मिलता है, एक्स्ट्रा चीज़ आपको यहाँ पे नहीं मिलती, तो ये चीज़ आपको थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा। और हाँ, एक चीज़ मैं यहाँ पे जरूर कंप्लेन करना चाहूँगा, ये कोई बग नहीं है, जैसे कि सी आर हम रोम डालते हैं, कुछ भी एप्लीकेशन डालो सारे होम पे सेट हो जाते हैं, सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी आ जाता है। तो इसके लॉन्चर की थोड़ी चीज़ें हैं, तो हमें फिर से मैनुअली सारी चीज़ें हटानी पड़ती है, और ये पर्सनली मैं सी आर में भी नोटिस करता हूँ, तो ऐसा नहीं हो तो बेटर रहेगा। और डिवाइस बाय डिफॉल्ट यहाँ पे सर्टिफाइड शो नहीं करता है जब आप इसका जो पास वाला मेथड फॉलो करते हो तो, और यहाँ पे अनलॉक भी नहीं रहता, लेकिन आप मैनुअली जब इसे फिक्स करोगे तो आपका यहाँ पे बूट लोडर है जो वापस से लॉक हो जाएगा पूरा प्रोसेस पास करने के बाद, और ये भी आपका जो फिक्स हो जाएगा तीनों का तीनों, क्योंकि बाय डिफॉल्ट आपको दो ही देखने को मिलता है, वो भी ऑन करने के बाद ही। अनदर यहाँ पे आपका जो फोटो स्टोरेज वगैरह अनलॉक रहेगा, तो जितना चाहो उतना चीज़ें आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे बाकी तो चीज़ों की हम बात करें तो एक चीज़ मैंने यहाँ पे नोटिस किया यूजर्स की कंप्लेन करने के बाद कि जब भी आप यहाँ पे अलार्म वगैरह सेट करते हो और हेडफोन यूज करते हो ब्लूटूथ वगैरह का, तो, तो सिर्फ और सिर्फ आपको ईयरफोन में साउंड सुनाई देता है। जब आपका फ़ोन लॉक रहता है तो सिर्फ वाइब्रेट करता है, लाइट अप होता है। लेकिन जब आप नॉर्मली फ़ोन को यूज करते रहते हो, ईयरफोन वगैरह यूज कर रहे हो ब्लूटूथ का, तो वैसे में आपको जो दोनों पे साउंड आते हैं, आपके ईयरफोन में भी और फ़ोन के ऊपर भी। तो ये चीज़ थी भाई, कहा कि चेक कर लेना, तो वो मैंने आपको यहाँ पे शेयर कर दिया। और रही बात यहाँ पे आपका एच डी आर वगैरह का, तो यहाँ पे एक छोटा सा बग मुझे नोटिस हुआ है कि जब भी आप किसी फोटो को यहाँ पे इस तरीके से एडिट करने आते हो फोटो के अंदर, तो बेचारा ये कंफ्यूज हो जाता है कि मुझे एच डी आर को इन्हेंस करना है या फिर नॉर्मल मोड में रहना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो किस तरीके से ब्लिंक कर रहा है। तो एक यहाँ पे वियर्ड सा मैं कहूँगा कि बग है स्टिल, जो कि फिक्स होने की ज़रूरत है। बाकी यहाँ पे अगर मैं रिसेंट पे जाके इस तरीके से स्लाइड वगैरह करता हूँ या रिसेंट पे रखता हूँ, तो यहाँ पे कोई भी एच डी आर का इशू देखने को नहीं मिलता, नॉर्मल ब्राइटनेस रहता है स्टेबल। लेकिन वहीं पर जैसे मैं एडिट पे करने चला जाता हूँ ना, तो बेचारा का मेंटल हेल्थ डिस्टर्ब हो जाता है और ये कभी हाई कभी लो कभी हाई कभी लो, इस तरीके से जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो आई थिंक ये आपको जानना जरूरी है, इसलिए मैंने यहाँ पे शेयर कर दिया है। रही बात इसे डालना कैसे, तो वही ए डी बी साइड लोड का मेथड ही आपको फॉलो करना है। बट इसके साथ जो रिकवरी आपको बाय डिफॉल्ट मिलता है ना, वो काफ़ी सिमिलर और काफ़ी छोटा छोटा रहता है, इतने में ही आपका रिकवरी ऑप्शन आ जाएगा, जो कि काफ़ी स्मॉल रहता है। तो मेथड और प्रोसेस बिल्कुल ही सेम रहेगा, कुछ भी डिफरेंट नहीं रहेगा।
बस यहाँ पे आपको जो एडीबी साइड लोड का मेथड यूज करना है इसे इंस्टॉल करने से रिलेटेड, जो कि मैं एक प्रोसेस गाइड लास्ट में ऐड कर दूंगा, उसे फॉलो कर लेना। बस आपका रिकवरी यहाँ पे डिफरेंट लुक में नजर आएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ कि रिकवरी कैसा होगा, ठीक है, ताकि आपको जो यूज करने में कोई दिक्कत ना आए। मैं क्योंकि लास्ट में बस एक प्रोसेस ऐड करूँगा जिसे आपको फॉलो करना है समझने के बाद इसके रिकवरी को यूज करते हुए। आप देख सकते हो ये हमारा आ गया रिकवरी, जो कि आई डोंट थिंक कि आपको नजर भी आ रहा होगा, जो कि वॉल्यूम अप एंड डाउन का यूज करते हो आप इसे स्लाइड कर सकते हो। ये रहा हमारा इसका एडीबी साइड लोड, किधर गया भाई हमारा, किधर गया, किधर गया, इंटर, हाँ ये रहा अप्लाई अपडेट फ्रॉम एडीबी। इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है जो कि बॉटम पे आपको दिखाई देगा। उसके बाद अपने रोम को एडीबी साइड लोड मेथड से फ्लैश कर लो और आपका काम यहाँ पे जो बन जाएगा। तो सेम इसी तरीके से आप यहाँ पे इस रिकवरी का यूज कर सकते हो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye. आपको इंस्टॉलेशन गाइड फॉलो करना है। पहले आपको अपने फोन को ऑफ कर लेना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करके आपको फास्टबूट मोड ऑन कर लेना है। अब वर्किंग डेटा केबल का यूज करते हुए पीसी से कनेक्ट, इसी पे आप इस टूल का यूज कर सकते हो जो कि वन टाइम में रिकवरी इंस्टॉल करके दे देता है। मैंने डेडिकेटेड वीडियो दे रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यहाँ पे इंस्टॉल हो गया बस सिंगल क्लिक पे, और अब हमारा फोन है जो रिकवरी में ऑन हो जाएगा। रिकवरी जैसे ही ऑन होता है सबसे पहले आपको यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट कर लेना है। वॉल्यूम अप डाउन का यूज करते हुए आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। पावर बटन से आपका ओके का काम करेगा। फैक्ट्री रीसेट हो जाने के बाद आपको बैक आना है, अप्लाई अपडेट पे जाना है और यहाँ पे एडीबी साइड लोड कर देना है। जहाँ पे भी आपने रोम रख रखा है उसे मूव कर लेना एडीबी प्लेटफॉर्म टूल में और सीएमडी कमांड ओपन कर लेना, जो कि मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे ADB side load. ADB side load डालने के बाद आपको यहाँ पे रोम को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। अगर एफ डब्ल्यू रिक्वायर्ड है तो पहले एफ डब्ल्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, वो फ्लैश हो जाने के बाद दोबारा एडीबी साइड लोड करके हम यहाँ पे रोम को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे सेम इसी तरीके से, और इंटर पे क्लिक करेंगे। विद इन फाइव मिनट आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश हो जाएगा और यहाँ पे रिकवरी पे एक ऑप्शन आएगा यस और नो का। जैसे कि आप देख सकते हो तो यहाँ पे स्टार्टिंग पे फर्स्ट टाइम आपको यस कर देना है और पावर बटन प्रेस कर देना है। अब यहाँ पे आपका रिकवरी दोबारा री ओपन होगा और अगर आप कोई ऐसा रोम फ्लैश करो जिसमें बाय डिफॉल्ट रिकवरी दिया गया है तो आपका रिकवरी रिप्लेस हो सकता है। यहाँ पे फाइनल आपको जो फैक्ट्री रीसेट करना है वंस अगेन, और फॉर्मेट डेटा करते ही आपको फिर से सिस्टम रिबूट कर देना है। अब आपने जो भी रोम को फ्लैश किया है इस मेथड से उसका बूट एनिमेशन आ जाएगा और आपका ओएस बूट कर जाएगा। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया है पूरा प्रोसेस कि कैसे हम एडीबी साइडलोड से रोम को फ्लैश कर सकते हैं इजीली और वन टाइम में बूट करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना और सेम गाइड फॉलो करते हुए आप अपने रोम को फ्लैश कर सकते हो अपने डिवाइस के अंदर। So thanks for watching, tata, bye bye.